हेलो स्टूडेंट वालकम तो माई यूटूब चैनल एक्सिलेंट सक्सेस ग्रूप तो स्टूडेंट आज हम डिसकस करेंगे क्लास 10 में चाप्र ट्वाल एरियाज रिलेटेट टू सरकल के स्पोर्ट मटी जाल कोश्चन नमबर 13 में रखाया है इक दर डिफरेंस बिट्वीन इसे जैंए बावल एंड को कहते हैं रेडियाज तो इसके जो आउटलाइन को कहते हैं सर्कमफरेंस हमें इन दोनों का डिफरेंस दे रहका 37 सेवन सेनिमीटर नहीं लिखूंगा मैं सरकम्फ्रेंज ओफ सरकल माइनस रेडियस इक्वल है 37 के सरकम्फ्रेंज का फॉर्मॉला होता है 2 पाई आर माइनस में आर इक्वल टू 37 दोनों में आर कॉमन आ रहा है कॉमन निकाला इना कितना बच गया 2 पाई आर कॉमन आ चुका इसके जगा कितना बचेगा 1 आर हमें कोशन में गिवन नहीं है तो आर हम as it is ही रहने देंगे 2 का 2 पाई की वैल्ली 22 बटे 7 माइनस का 1 इस इक्वल टू 37 इसको नॉर्मली हम सॉल्फ करेंगे ठीक है 22 दूनी 44 एल्सियम लिया मैंने नीचे कुछ ने डिरेक्टर मल्टिप्लाय कर देंगे 7 बचेवन बचेवन था 7 37 आर इंटू माइनस किया दोनों को तो यह मेरा कितना निकल गया है 37 अपन में 7 यहाँ पे 37 आर को इहीं पे रेंड दो 37 नीचे है तो ओपर चला जाएगा ओपर है तो नीचे आजाएगा चैंसल होआ तो रेडियस हमारे कितनी निकल गया आगी 7 सेंडिमेटर जैसे हमारे पास अगर रेडियस आ जाती है अब इसका सर्कंफरेंस निकाना बिलकुल इजी होगा तो यहाँ भी मैं सर्कंफरेंस का फॉर्मला लगाता हूँ फॉर्मला होता है 2 पाई आर दो का दो पाई की वैल्यू 22 बड़े साथ रेडियस के दिनी हमारी 7 कैंसल होआ बाई जोनी 44 तो यह इसका सर्कंफरेंस हो जागा 44 सेंडिमेटर हमारा कोशन नमर 13 यहाँ पर कम्प्लीट होता है अब हम दिसक्रस करेंगे कोशन नमर 14 कोशन नमर 14 नहीं में दे रखा है इस डायमेटर अफर सर्कंफरेंस बाई 40% फाइंड बाई हाव परसेंटेज इस एरिया इंक्रीज कोई सर्कल हमारा ठीक है कुछ इस तरीके से हमने क्या किया जो भी इसका डायमेटर था उससे 40% इंक्रीज कर दिया चलो यहां लिखता हूँ मैं डायमेटर मान लेते हैं शुरुआती स्टेज के अंदर इसका जो डायमेटर था वो 100% था ठीक है लेकिन 40% इंक्रीज करने के बाद अब कितना हो गया 140% हो गया रेडियस जो होती है वो अहमेश यहां डायमेटर की क्या होती है हाव होती है डायमेटर 100% तो रेडियस कितनी होगी 50% इसकी रेडियस को मैं माले तो हूँ कैपिटल आ इसका हाफ कर दो 70% होगी अब इसको नॉर्मल करें तो कितना होगा % जटता है नीचे 100 आता है 1 by 2 इसकी जो रेडियस होगी कितनी होगी % जटता है नीचे 100 आता है कैंसल हुआ कितना है 7 upon में टैनिकल के आगे दोनों के रेडियस आगी ठीक इतना आने के बाद अब यहां पर हम क्या comparison करना है किसके एरिया में कितना % चेंज हुआ इस circle को नाम देते है C1 इसको नाम देते है C2 small r इसकी capital r है यहां लिखा मैंने area of C1 upon में area of C2 दोनों का ratio निकाला पहले कि दोनों में pi r square इसका pi r square ठीक pi से pi cancel हो गया इसके r कितनी है 1 upon में 2 ओपर square है इसके r कितनी है 7 upon में 10 है 1 को 1 से multiply करेंगे 1 2 को 2 से किया 4 7 को 7 से किया 49 10 को 10 से करेंगे 100 पिस जब ओपर जायागा तो इसका हो जायागा reciprocal 1 by 4 100 upon में 49 हो जायागा clear तो याने कि इसमें इसका में डिवाइड दे 25 आया तो 25 upon में 49 ठीक ये इनके area का ratio है ना कि area निकल गया है अगर इसका area 25 unit square होगा तो इसका area कितना होगा 49 होगा देखो हमने इसके diameter को बढ़ाने के बाद इसका area increase हो ना पहले तो increase नहीं हुआ तो इसमें increase amount कितना निकल कि आया है हमारा increase 25 से 49 हो गया minus करते है चक करते हैं पता लग जागा कितना increase हो minus किया तो 24 unit आया इतना increase होगा है अब इसे बताना है percentage में तो जो increase हुआ वो उपर शुरुवाती stage में area कितना था किसका सीवन circle का शुरुवाती stage में इसका area 25 percentage हैं बताना है तो into कर 200 25 के 100 24 को 4 से multiply करेंगे 96 यानि कि area हमारा पहले से अगर 40% diameter increase करते हैं तो area 96% increase होगा clear और इसी के साथ हमारा question number 14 यहाँ पे complete होता है उमीद करता हूँ student आपको question समझ में आगया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करें शेयर करें comment करें और इस चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लें बलत अगली वीडियो में ओके बाइबाइ थैंक्यू